Solan शहर से महज तीस किलोमीटर दूर kotigaon, जो नेशनल हाईवे के किनारे बसा हुआ है। kotigaon की आबादी तीन सौ लोगों की है। सरकार ने इस गांव को स्वास्थ्य और पानी की सुविधाओं में नंबर एक घोषित किया है, पर सच्चाई तो ये है कि kotigaon के निवासी पानी की समस्या से जूझ रहे हैं।
पानी की समस्या तो पहले थोड़ी कम थी क्योंकि पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा कम थी और पॉपुलेशन बढ़ गई है, लोगों ने मकान ज़्यादा बनाने शुरू कर दिए और टेनेंट्स का भी है, इस वजह से अब पानी की ज़्यादा प्रॉब्लम प्रॉब्लम आ रही है। पहले तो चार पांच गाँव यहाँ हुआ करते थे, उन दिनों सप्लाई रेगुलर हुआ करती थी। सबसे बड़ी प्रॉब्लम है यहाँ पानी के लिए सोर्स परमानेंट कोई है नहीं।
तो इसकी शिकायत आपने कब और कहाँ करी?
शिकायत तो फ्रीक्वेंटली I P H department regularly की जाती है, मतलब इनके जेईज़ को भी बता रहे हैं, एस डीज़ को बता रहे हैं, इनके लोकल वाटर के जो लाइन क्या बोलते हैं वर्कमैन जो होते हैं उनको भी डेली इन्फॉर्म कर रहे हैं, वो उससे रेगुलर नहीं कुछ बन पा रहा है। उसका कारण ये है कि इनके पास टैंकी कोई प्रावधान है नहीं, टैंक प्रॉपर है नहीं जहाँ पानी स्टोर करके आगे सप्लाई किया जाए, तो उसकी ना होने की वजह से सिर्फ सोर्स से पानी फीड करके आगे इन्होंने सप्लाई कर रखा है, वो रेगुलर सप्लाई नहीं हो पाती।
ज़्यादा प्रॉब्लम तो इसमें गर्मी में आती है सर यहाँ पानी की।
तो इसका सामना किस तरह से करते हैं आप फिर?
सामना तो क्या, कहाँ कहाँ से लाए पानी, दूर दूर से ढो ढो के करना पड़ता है हमारे को पानी को।
तो सरकार की तरफ से आपको किस तरह की सहायता मिल रही है?
सरकार की तरफ से तो हमारे को कोई भी सहायता नहीं मिल रही यहाँ पर पानी के लिए।
पीने के पानी की कोई भी पक्का इंतजाम सरकार ने अभी तक नहीं किया। अगर ज़्यादा ही हम हल्ला करते हैं गवर्नमेंट को तो एक महीने के लिए, पंद्रह दिन के लिए टैंकर लगाती है, जब जैसे बरसात होती है वैसे बंद होते हैं।
और टैंकर भी मेन रोड पर सप्लाई होता है, जो गांव वाले नीचे वाले उनके लिए सप्लाई कुछ नहीं मिल पाती। और टैंकर जब आते हैं वहाँ सौ सौ पचास पचास आदमी लाइनों में खड़े होते हैं, वो झगड़े का और कारण बन जाता है, लोकल पब्लिक में झगड़ा हो जाता है।
मैं ये वीडियो बनाकर सरकार को उसकी लापरवाही दिखाना चाहता हूँ। मैं सरकार को ये दिखाना चाहता हूँ कि जीने के लिए पानी कितना ज़रूरी है। kotigaon के तीन सौ लोगों को पानी की सुविधा दिलाने के लिए आप मेरी मदद करें इस नंबर पर कॉल करके nine four one eight zero two six two four one. Himachal Pradesh के Solan जिले से मैं Avdesh Negi, इंडिया अनहर्ड के लिए।